भाइयों बहनों, हमारे लिए और है क्या? हमें किसके लिए काम करना है जी? मेरे लिए तो ये मेरे सवा सौ करोड़ हिंदुस्तानी, यही मेरा परिवार है। इनका सुख मेरा सुख है, इनका दुख मेरा दुख है। और इसीलिए हम आयुष्मान भारत योजना लाए। किसने रोका था भाई आपको? क्या पहले गरीब बीमार नहीं होता था क्या? क्या पहले गरीब को ऑपरेशन नहीं कराना पड़ता था क्या? क्या पहले गरीब को दिल का दौरा नहीं पड़ता था क्या? क्या पहले गरीब की किडनी खराब नहीं होती थी क्या? क्या पहले गरीब के कैंसर की बीमारी का शिकार नहीं होना पड़ता था क्या? बीमारी के कारण मध्यम वर्ग का परिवार, निम्न मध्यम वर्ग का परिवार, गरीब परिवार कर्ज में डूब जाता था कि नहीं डूब जाता था? आपको किसने रोका था? लेकिन आपके लिए तो, आप तो बीमार हो जाएं अमेरिका तक दौड़ के जा सकते हो, मेरा गरीब कहां जाएगा? उसकी बीमारी की चिंता कौन करेगा? अरे जो विदेशों में बीमारी के लिए भागे दौड़े रहते हैं, आप उस गरीब की स्थिति नहीं समझ सकते, वो तो एक चाय वाला समझ सकता है। और इसलिए उसलिए उसके दिल दिमाग में से आयुष्मान भारत योजना पैदा होती है। और हम तय करते हैं कि मेरे ऐसे परिवार, इस देश के 50 करोड़ नागरिक, कम संख्या नहीं है, 11-12 करोड़ परिवार, अमेरिका की पूरी जनसंख्या, कनाडा की पूरी जनसंख्या, मैक्सिको की पूरी जनसंख्या, उन सबका मैं टोटल मिला लूं ना, उससे ज्यादा लोगों को हिंदुस्तान में आयुष्मान भारत योजना का लाभ मिल रहा है। मैंने ऐसे घरों में चिट्ठियां भेजना शुरू किया है, करोड़ों परिवार मेरी चिट्ठी पहुंच गई है और परिवारों में चिट्ठी जा रही है। वो चिट्ठी लेकर के जाएगा, अस्पताल में उसका गोल्ड कॉइन निकलेगा और घर में ऐसी गंभीर बीमारी आई, वो अस्पताल जाएगा, बिना एक नया पैसा खर्चा किए उसका ऑपरेशन हो जाएगा और 5 लाख रुपए तक का उस परिवार का खर्चा एक साल में 5 लाख, एक साल में 5 लाख उसकी भरपाई ये चाय वाले की सरकार कर देगी भाइयों, क्योंकि गरीबी क्या होती है मैं जानता हूं।
गरीबी क्या होती है मैं जानता हूं। गाली गलौज करना आपका काम है, जनता जनार्दन की सेवा करना हमारा काम है। आपने झूठ बोलने का काम रास्ता चुना है, हमने जनता के लिए समर्पित जिंदगी जीने का रास्ता चुना है और उसी रास्ते से मैं आज छत्तीसगढ़ की जनता के बीच में आया हूं। ये खोखले वादे, झूठे वादे, झूठे नारे, ये कांग्रेस का चरित्र रहा है। ईमानदारी हो कांग्रेस पार्टी जरा हिसाब दे के बताएं, क्यों वादे पूरे नहीं करते, क्यों लोगों को गुमराह करते हो। और इसलिए भाइयों बहनों, हम जिम्मेवारी से काम करते हैं। हम नहीं चाहते मेरा देश का किसान कर्जदार बने, हम नहीं चाहते मेरा देश का किसान मुसीबत में जिंदगी जिए, लेकिन उसके लिए मजबूत रास्ते खोजे हैं हमने। इंश्योरेंस की व्यवस्था की, सॉइल हेल्थ कार्ड की व्यवस्था की, पानी पहुंचाने का प्रयास किया। हमने स्वामीनाथन कमीशन रिपोर्ट को लागू करके उनकी पैदावार में जो लागत होती है इसका डेढ़ गुना करने का काम किया। इतना बड़ा काम जो इतने सालों से रोका पड़ा था, ये पूरा करने का काम हमने किया है। अरे वन रैंक वन पेंशन चालीस साल से लटका हुआ था। देश के लिए जीने मरने वाले मेरे जवान आपके दरवाजे पर आकर के बार बार कहते थे, डिसिप्लिन में रहते थे, बार बार कहते थे, लेकिन आप सुनते नहीं थे। ये हम एक चाय वाला ने आकर के सेना के जवानों का सामर्थ्य को देखा है। सर्जिकल स्ट्राइक करने वाले मेरे सेना के जवानों का हक बनता है, उनके हक का मिलना चाहिए। और हमने वन रैंक वन पेंशन करके दिखाया। भाइयों, ये वादे झूठे, लोग झूठे, बातें झूठी, मुद्दे झूठे, एक प्रकार से झूठ उनके जहन में है, झूठ उनके स्वभाव में है। देश को झूठी बातों से हमेशा अंधेरे में रखा। पहली बार देश को पता चला कि देश के पास पैसे भी हैं, अगर काम करने का इरादा हो तो पांच पच्चीस साल में वो काम नहीं कर पाते, चाय वाला चार साल में कर सकता है। इसी उपेक्षा के साथ, अपेक्षा के साथ, इसी आदर्श के साथ मैं आप सबसे आज आग्रह करने आया हूं। ये हमारा सरगुजा हो, ये हमारा अंबिका नगर हो, एक बार, एक इस बार इस छत्तीसगढ़ को तबाह करने के इरादे रखने वाले एक को भी जीतने मत दीजिए साहब, एक को भी नहीं, साफ कर दीजिए इनको।